आइए बैसन कंपनी का ये है पार लाइट, जो कि मेरे पास अभी चार है। इन चारों को हम DMX से और सिंपल तरीके से देखेंगे कि ये कैसा परफॉर्मेंस दे रहा है। मेड इन चाइना का प्रोडक्ट है यह। इस लाइट में एलईडी की मैं बात करूं तो चौरासी एलईडी के साथ आता है साठ एलईडी। अभी जो मेरे पास है यह है साठ एलईडी वाला लाइट। तो आइए इसे हम देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं धनंजय, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल पर। तो यहाँ पर मैं लाइट को निकाल लिया हूँ डिब्बे से बाहर। यहाँ पर मिल जाता है दो छोटा छोटा स्क्रू जो कि स्टैंड को कसने के लिए ये दिया हुआ है। इसको हम रखते हैं एक साइड में और यहाँ पर अंदर से भी हम निकालते हैं इसका एक और पार्ट। ये है इसका मेन स्टैंड, जिसे आप कहीं भी इसके थ्रू आप लाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। एक छोटा सा मिल जाता है मैनुअल कार्ड, तो ये मैनुअल कार्ड को भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर पीछे कुछ भी नहीं प्रिंट हुआ है, जो भी है आगे है। तो आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें वॉइस पर और DMX 512 पर ये कैसे वर्क करता है, क्या इसका कोड वगैरह वगैरह। यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर्स दिए हुए हैं। यहाँ पर मैं दो मुख्य बात करूँगा DMX के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं D zero zero one, D पाँच सौ बारह पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं और ऑडियो के लिए बी ई बी ई पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आइए मेन लाइट को निकाल लेते हैं प्लास्टिक से बाहर और देखते हैं क्वालिटी है या नहीं। तो भैया क्वालिटी इसका दिखाई दे रहा है जो कि साठ एलईडी का है ये। लाइट के बैक साइड में मिल जाता है पैनल कंट्रोल बोर्ड और इसके नीचे मैं बात करूं तो एक मिल जाता है छोटा सा फैन जो कि बारह वोल्ट से चलता है ये। इसके बगल में इसका ब्रांडिंग जो कि मैं बात करूं तो बैसन यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है। इसके मॉडल की बात करें तो MP001 और यहाँ पर DMX 512 मिक्सर से चलाने के लिए D M X in D M X out कर सकते हैं केबल XLR cable के माध्यम से। लाइट में सप्लाई इनपुट करने के लिए यहाँ पे 220 वोल्ट से 230 वोल्ट तक इनपुट कर सकते हैं। इसका तार एक मीटर है। यहाँ पर एक SMPS है जो कि 100 वाट के लिए है। बारह वोल्ट से इसका फैन चलता है और 36 वोल्ट से इसका कार्ड के साथ लाइट जलता है। बिना DMX मिक्सर के हम अभी इसे यूज कर रहे हैं। तो देख सकते हैं इसका ये है क्वालिटी। अभी मैं सिंगल यूज कर रहा हूँ, अभी मैं आगे चारों को मैं लगा करके आपके बीच दिखाऊंगा कि वास्तव में ये कैसा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर दे रहा हूँ बटन के द्वारा और यहाँ पर जिग जैग का ऑप्शन है और बहुत सारे इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं। आप अपने अनुसार अगर आप DMX से यूज़ नहीं करना चाहते हैं, ऐसे ही सिंपल तरीके से इस लाइट को चलाना चाहते हैं तो आप सेलेक्ट करके इंटर कर सकते हैं, शायद आपको पता होगा। अब आप ये सोचते होंगे कि आवाज़ पर ये कैसे चलता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बी ई बी ई जैसे कि मैं पहले बता चुका हूं कि इसका कोड है, इस पर सेलेक्ट करते हैं तो ये आवाज़ पर काम करने लगता है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
Hello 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 hello. आइए इस लाइट में हम एक्सएलआर इनपुट के माध्यम से और आउटपुट के माध्यम से DMX के माध्यम से जान लेते हैं इसे DMX के साथ कैसे यूज करें। बहुत ही सरल तरीके से मैं आपके बीच पेश करने वाला हूं। तो यहाँ पर है चार लाइट जो कि साठ एलईडी का है। इसका मैं पावर सप्लाई सभी इनपुट कर लिया हूँ बोर्ड में। इसके बाद मैं इनपुट और आउटपुट करूँगा एक्सएलआर केबल, जो कि मैं एक सिंपल तरीके से बनाया हूँ। उससे पहले यहाँ पर कोड डालना ज़रूरी है, तो इसका कोड है डी जीरो जीरो वन। इसके बाद मैं इंटर कर दे रहा हूँ। दूसरे लाइट में भी हम वही कोड डालेंगे डी जीरो जीरो वन, फिर उसके बाद हम इंटर करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैं दो लाइट को सेलेक्ट कर चुका हूँ। ये है तीसरा लाइट। इस लाइट में भी हम कोड डालेंगे वही जो कि पहले और दूसरे में डाले थे, डी जीरो जीरो वन, इंटर कर देंगे। इसके बाद फिर इसी कोड को हम लास्ट वाले लाइट में इंटर करने वाले हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सेम टू सेम वही कोड मैं इसमें प्रेस कर रहा हूँ, डी जीरो जीरो वन इंटर। ये मेरा पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। और दूसरा स्टेप है DMX मिक्सर के साथ इस लाइट में आउटपुट करना। तो यहाँ पर मैं इनपुट कर ले रहा हूँ DMX में एक्सएलआर केबल का पिन। इसके बाद मैं इस DMX में सप्लाई दूंगा 12 वोल्ट डीसी। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको मैं इनपुट कर ले रहा हूँ। इसके बाद एडाप्टर के माध्यम से यहाँ पर 12 वोल्ट डीसी भी सप्लाई इनपुट कर लिया, जो कि DMX में सप्लाई आ गया। DMX 512 मिक्सर से होकर के एक केबल लाइट के इनपुट वाले सेक्शन में सॉकेट में जाएगा एक्सएलआर केबल। इसी लाइट के आउटपुट वाले सेक्शन से होकर के दूसरे लाइट के इनपुट में जाएगा एक एक्सएलआर केबल। फिर दोबारा से दूसरे वाले लाइट से आउटपुट होकर के तीसरे वाले इनपुट में जाएगा एक केबल। फिर तीसरे वाले के आउटपुट से होकर के चौथे वाले लाइट के इनपुट में जाएगा एक केबल। इसी तरीके से जितना भी लाइट हो कनेक्शन कर लें। आइए DMX से हम चलाते हैं। यहाँ पर DMX का जो स्कैनर बटन दिया हुआ है, इस पहले वाले को हम प्रेस करते हैं। इसके बाद हम फेडर को बढ़ाते हैं, जो कि पहला वाला ये है ब्राइटनेस का, जो कि चमक कम ज़्यादा कर सकते हैं इससे। दूसरा वाला जो फेडर है, इसे आप लाल रंग के लिए उपयोग कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी का ये लाइट परफॉर्मेंस दे रहा है। और यहाँ पर मैं लाल वाले फेडर को नीचे कर ले रहा हूँ। इसके बाद मैं बढ़ाता हूँ तीसरा वाला फेडर। ये फेडर है हरे रंग का, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं हरे रंग के लिए उपयोग करने के लिए है ये।
और यहाँ पर चौथा वाला है नीला रंग के लिए, आप उपयोग कर सकते हैं। पांचवें रंग का जो फेडर है ये जिग जैग के लिए है, चाहे तो आप लाल यूज कर सकते हैं रंग, या फिर नीला यूज कर सकते हैं, या फिर हरा यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लाल मैं यूज कर ले रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर। इसके साथ मैं बढ़ा दे रहा हूँ हरे रंग को, ये जो कि मिक्स हो जा रहा है, हल्का पीले में हो जा रहा है। इसके साथ मैं चौथे वाले को भी मैं बढ़ा ले रहा हूँ, तो ये हो जा रहा है वाइट, यानी कि सफ़ेद हो जा रहा है ये। इसके बाद हम पांचवें वाले फीडर को बढ़ाते हैं, तो आप देखिएगा कि ये कैसे जिग जैग करता है। यहाँ पर मैं पांचवें वाले नंबर का फीडर को बढ़ाता हूँ तो यहाँ भी प्रारंभ हो जा रहा है जिग जैग करना। ये स्पीड है इसका कि हमको कितना स्पीड कम या ज़्यादा करना है, इसके लिए है। ये बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है ये। मैं इसे नीचे कर दे रहा हूँ। ज़रूरी नहीं है कि यह सिर्फ सफ़ेद पर ही जिग जैग करेगा, किसी भी रंग पर ये चलता है। जैसा कि देख सकते हैं आप, लाल, हरा, गुलाबी, जो भी आप मिक्स करके चला सकते हैं वो चलेगा। तो दोस्तों ये तो रहा लाल, हरा, नीला का और जिग जैग का। इसके आगे छठे और सातवें नंबर का जो फेडर है, ये मैं छठे नंबर के फेडर को बढ़ा रहा हूँ, देख सकते हैं। ये जो कि लाइट का जो कलर है अपने आप चेंज हो जा रहा है। स्पीड बहुत ही कम है इसका, जो कि सातवें नंबर का फेडर है, इसका स्पीड के लिए उपयोग किया जाता है ये। तो बहुत ही धीरे धीरे काम कर रहा है ये, यहाँ पर देख सकते हैं। मैं छठवें नंबर की फेडर को ऊपर कर दिया तो ये देख सकते हैं कुछ अलग तरीके से काम कर रहा है ये। लाइट को मिक्स करके दे रहा है, आउटपुट कर रहा है ये। अब मैं इसके बात करूँ सातवें नंबर फेडर का, तो मैं सातवें नंबर को फेडर को बढ़ाता हूँ, छठे नंबर के फेडर को थोड़ा कम कर लेता हूँ। फिर इसके बाद हम सातवें नंबर फेडर को बढ़ाते हैं तो आप देखिएगा कि इसका स्पीड कैसे चेंज हो जाएगा हो जाएगा। देखिए जल्दी जल्दी वर्क कर रहा है ये, देख सकते हैं। ये सातवें नंबर का इसका फेडर है जो कि स्पीड के लिए उपयोग किया जाता है। कुछ लाइटें ऐसे होती हैं कि जो कि अलग-अलग प्रकार से काम करते हैं। जैसे कि मैंने पहले वाले फेडर को बढ़ाया था तो वो ब्राइटनेस के लिए था, लेकिन कुछ लाइटिंग में पहले वाला फेडर ही काम करता है। कहने का ये मतलब है कि पहले वाले फेडर को जब बढ़ाएंगे तो लाल या कोई भी कलर जलने लगेगा, लेकिन मैक्सिमम लाल ही जलता है ज़्यादा से ज़्यादा। छठवें नंबर आप कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं लाइट को, और स्पीड बढ़ाने के लिए सातवें नंबर का फीडर के साथ आप उपयोग कर सकते हैं। बिल्कुल ही आसान है DMX लाइट को चलाना।
सामने की साइड में मैं देखूँ तो यहाँ पर मैं अपनी हथेली को रख रहा हूँ, ये थोड़ा सा हीटिंग जैसा हमको महसूस हो रहा है, लेकिन लाइट इसका बहुत अच्छा है, चमक अच्छा है इसका और काफ़ी इसका अच्छा लगा हर एक कलर जो कि लाइट दे रहा है। इसके प्राइस की मैं बात करूं तो दोस्तों ये एक हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में लाइट मिल जाएगा मार्केट में आपको, जो कि प्राइस के हिसाब से ये लाइट बहुत ही अच्छा है। आप स्टेज शो वगैरह में इसे आप उपयोग कर सकते हैं, जयमाल वगैरह में बहुत ही अच्छा वर्क करेगा। धन्यवाद।